स्टूरेंट के लिए और फंडमेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट का सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो आज का जो क्वेशन हम करेंगे वह मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके एक्जाम में आने के पूरे-पूरे चांसेज प्लस अगर कोई स्टूडेंट से रिलेटेट कोई सब्जेक्ट कर रहा है तो उनके लिए भी यह क्वेशन जो है वो इंपॉर्टेंट हो सकता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर्स्ट रूपल हमारा क्वेशन है कि डिफाइन इन्वेस्टमेंट और इसे कौन-कौन से आपकी इन्वेस्टमेंट को जब आप इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हो तो उस डिसीजन को मैन्यूपलेट करते हैं या उस डिसीजन लेते टाइम आपको कंसीडर करने पड़ते हैं तो यह क्वेशन आपका साथ से 8 मार्क्स का आ सकता है या कम से कम 5 मार्क्स का आ सकता है अगर आप दूसरी उनिवर्सिटीज में हैं. तो first of all, question को कैसे define करना है? जब भी इस type का question आए, तो सबसे पहले कोशिश कीजिए कि जो चीज के बारे में, जो word के बारे में आप define करने जा रहे हैं, जो explain करने जा रहे हैं, सबसे पहले उसकी जो direct आपकी definition होती है, उसको लिखें. For example, अभी हमारे question में, हमें इस बारे में बात करनी है, कि कौन सी ऐसे factors हैं, जो हमारे investment decision के time पे हमें consider करने पढ़ते हैं. तो भले ही आपके question में investment के meaning पूछी गई हो या नहीं, आप ज़रूर investment का meaning first of all लिखिए. So, in short term, अगर हम बात करें, तो investment होती है, the term investment implies employment of current fund to earn or commensurate return in future. यानि कि आज के time में आप अपना जो पैसा है, अपनी जो current fund है, उसको employment कर रहे हो अभी के लिए ताकि आपको return मिले in future. तो उसको हम investment कहते हैं. ये आप 2-3 line की उसकी definition लिख सकते हैं, प्लस उसमें कुछ अगर आपको example समझ आता है, तो वो भी लिख सकते हैं. इसमें आप कुछ, अगर आपको direct investment की कोई book की language की आपको definition याद हो, तो वो best रहेगी. अब इसका next part कैसे आप करेंगे? नेक्स आपका है कि कौन-कौन से points है, जो आपको decision के time पे consider करने पड़ते हैं. और उसको explain कर दीजे, जब भी आप investment करते हैं, तो आपको ये-ए points consider करने पड़ते हैं. अब बात करते हैं सीधा points की. सबसे पहला point हमारा है return. नॉर्मल बात भी अगर हम करें, अगर हम ज़ादा stock market पर न आ जाएं, तो मैं पैसा तब तक invest नहीं करूँगे, जब तक मुझे अच्छा return नहीं मिल रहा है. सपोस कर लीजे, मेरे पास दो plan आ गए. A और B, अगर मुझे A plan से 100 रुपे लगाने पे 15 रुपे का return मिल रहा है एक महिने में और वहीं B plan में मुझे 100 रुपे लगाने पे 15 रुपे का return मिल रहा है एक महिने में. तो normal से normal इंसान जो stock market के बारे में नहीं पड़ा हुआ, जो बहुत ही ज़ादा educated भी नहीं है, वो सीधा कहेगा कि इतना time लग रहा है, same पैसा लग रहा है, पर return मुझे B वाले plan में ज़ादा मिल रहा है, तो मैं B वाले plan को consider करूँगी. So, यहाँ पर क्या हुआ, return जिस investment में आपको जाला मिल, जिस option में आपको जाला मिलेगा, you will invest in that plan. So, first thing जो है, वो है return, अगर आपको return अच्छा मिल रहा है, तो आप सबसे पहले वहाँ अपनी investment करोगे, ना कि दूसरे plans में. तो पहला factor है, वो है return, अगर return अच्छी है, तो वो affect करेगा, आप उसमें invest करोगे. Now, let's move to the second one, risk. देखें, risk के बारे में अगर हम बात करें ना, तो बहुत से इसको wide area में आप cover कर सकते हो. जैसे कि, risk होता है कि आपकी expected return जो है, वो, और आपको actual return कितना मिल रहा है, उसका difference देखना. आपने expect किया था, 100 rupees लगाने पे आपको, 100 पे लगाने पे आपको 10 रुपे का return मिलेगा, लेकिन आपको actually क्या मिला? 8 रुपे का return. तो यहाँ पे जो risk था, वो कितना? तो इसको, जो इसमें difference आता है, यह आपका हो जाता है risk. और normal इंसान क्या है, वो कम से कम risk लेने वाला ही portfolio चुनेगा. यानि कि, जिस plan में उसको कम risk लेना पड़े, उसी में वो invest करना पसंद करेगा. हाला कि, इस case के कुछ exception भी बन सकते हैं. For example, कुछ लोग होते हैं, जो aggressive nature, aggressive investor होते हैं, aggressive यानि इनको जादा risk पसंद आता है. As you know, more risk, more return की एक policy होती है हमारी. तो इसलिए, पर कुछ cases में ही हम इसको consider करते हैं, बट अगर हम question का answer अपने exam में लिखेंगे, तो हम इसको normally define करेंगे, कि risk का meaning ये होता है, और इनसान जो भी investor है, जो भी invest करने वाला बन्दा है, वो कम से कम risk वाले portfolio में invest करना पसंद करेगा. 100% risk free. For example, government के जो securities होते हैं, government के जो bonds होते हैं, वो हमारे risk free होते हैं, उसमें कोई risk नहीं होता. क्योंकि हमें पता है, government एक बहुती अच्छी position पर है, वो इतनी जल्दी खराब नहीं होगी, कि हमारे पैसा डुप जाए, compare to a private company के shares हो गए, या उसके bond हो गए. तो second thing जो है, वो है risk. Now third one is liquidity. Liquidity का मतलब क्या है? मैं मेरे पास पैसा था, मैंने आज लगा दिया. अब कल को मुझे वो दुबारा cash चाहिए, urgent में cash चाहिए. तो क्या मुझे wait करना पड़ेगा, कि एक साल wait करूँ, मुझे अपने पैसे निकालने के लिए दो साल wait करूँ, नहीं. Liquidity का मतलब होता है, जो चीज़ आपके पास है, जिसमें आपने money को convert कर लिया है, उसको जल से जल आप दुबारा money में convert कर सको. जैसे मैंने cash से share ले लिए. अब मेरे पास share आ गए. अब shares को क्या मैं as soon as possible market में बेच के cash अपने पास वापस ले सकती हूँ? अगर हाँ, तो इसकी liquidity जादा है. यानि कि इसको cash में convert करने की जो हमारी शमता है, वो बहुत ही कम समय में हम कर सकते हैं. तो investor हमेशा ऐसी जगा पर invest करना पसंद करेगा, जहां पर उस investment की liquidity, उस shares की उस plan की liquidity जादा हो. क्योंकि in future अगर उसको कभी भी पैसे की ज़रूरत हुई, तो वो उसको convert कर सकता है. तो liquidity भी बहुत महाइने रखती है invest करने से पहले. Now, next one is, Now, the next one जो है, वो है marketability. Marketability यानि, अगर मुझे कुछ shares, मुझे कुछ investment करना है, कुछ invest करना है अपनी पैसे, तो जिस investment में मुझे वो पैसे invest करने है, क्या उसके लिए एक proper market available है, क्या उसके लिए marketability easy है, यानि उसको मैं easily sale purchase कर सकती हूँ, अगर हाँ, तो मैं most probably, या यह कहले जिए मुझे ज़ादा पसंद उस portfolio में invest करने में लगेगा, जहाँ पे जिन investment की marketability अच्छी होगे, तो a related aspect in marketability, यानि the ease with which an asset can be brought or sold, और asset जो होंगे, वो में भी highly marketable हो सकते हैं, या फिर less liquid for being marketable हो सकते हैं, it is important that there is a ready market for the security, important क्या है कि आपके पास एक ready market होना चाहिए, कि आप उसे कभी भी sale purchase कर सकते हो, तो ही आप उसमें invest करोगी, next अगर चलें तो tax benefit, आज के time में most probably, जो अधिकतर लोग होते हैं, वो क्या करते हैं कि tax planning के लिए ही अपना investment करना पसंद करते हैं, यानि कि अगर आपको investment करने हैं, साथ ही साथ आपको tax benefit भी मिले, आप सब को पता है, आज के time में investment जब आप करते हो, तो आपको A.T.C. में इतना डेड़ लाग का investment मिलता है, इस financial year में आप देख सकते हो, और next year वो बढ़ेगा, कम होगा, जैसे भी होगा, उस हिसाब से फिर लोग अपनी investment को बढ़ा देते हैं, ताकि वो जादा से जादा deduction क्लेम कर सकें, अपना A.T.C. में या फिर जो भी आपकी mutual fund की deduction अविलेबल होते हैं, तो उस case में, इंसान जादा better उस portfolio की तरफ जाना पसंद करेगा, जिसमें उसको tax का benefit मेलता हो, I hope आपको मैं अपनी language में जो समझा रही हूँ, वो समझ आ रहा हो और आप exam में इसको अच्छा से लिख पाएं, कोई भी अगर आपको query होती है, please comment box में बता दीजिएगा, मैं काफे time से available नहीं थी, but now I will try it my best, कि मैं आप सब की help कर सकूँ, आप देखिए tax benefit हुआ, उसके बाद hedge against inflation, इंसान investment क्यों करता है, अगर हम normal language में भी बात करें, return के लिए, लेकिन एक चीज़ आपने कभी notice की है, कि आज जो आप store पे invest कर रहे हो, वो एक महीने बाद आपको 102 रुपए मिल रहा है, यानि 2 रुपए का उस पर interest बनके मिलेगा, और आज के महंगाई के दोर में, जो महंगाई आपकी बढ़ रही है, महंगाई की दरे बढ़ रही है, आज के time में जो आपकी 100 रुपए की value है, वो एक महीने बाद 102 रुपए की value सेम होगी, कभी भी आप ध्यान दीजिएगा, कि जब भी हम investment कर रहे होते हैं, तो आज का जो price है, यह future में जो हमें उस time पे मिलने वाला है, उसको compare कीजेगा, तो आप समझेगे कि actual जो आपको return मिला है, वो अलग है than nominal return के, इसमें difference आता है, अब इस difference का मतलब क्या है, देखें, ऐसी investment में invest कीजिए, जो की future में भी उसकी value अलग होनी चाहिए, ऐसा ना हो, आज जो आपकी पैसे की value है, वही आपकी future में आपको मिल रही हो, उससे थोड़ा extra अगर आपको मिल रहा है, तो ही आप उसमें invest कीजिए, तो इसको कहते हैं hedge against inflation, यानि कि inflation महंगाई के, जो against आप अपना बचाव कर सेके, hedge होता है बचाव करना, अपने आपको secure करना, safety of capital, last one, ये मैं अभी आपको 7th point बता रही हूँ, safety of capital, 7 point मेरे हिसाब से enough है, और अगर आपको और भी points लगते हैं, तो आप वह भी लिख सकते हो, चलिए, safety of capital, भले ही आपको return ना मिले, कुछ problem हो जाती है, कोई दिक्कत नी, बट at least आपका जो capital आपने principal amount लगाया है, वो safe रहना चाहिए, अगर ऐसी situation है, आपको ऐसा डर लग रहा है, कि यार इसमें मेरा principal amount ही डूब जाएगा, कुछ आना जाना तो है नी, और जो लगाऊँगा वो भी चला जाएगा, तो ऐसे investment में आप कभी भी invest करना पसंद नहीं करेंगे, कोई भी investor जो है, वो ऐसी situation में invest करेगा, जहाँ at least उसको अपनी capital जो लगा रहा है, उसकी safety मिले, तो in this case, आप ऐसी जगे पर ऐसे investment में invest करोगे, जहाँ आपको safety मिले of your capital, तो यह थे हमारे 7 points, I hope आपको समझ आए हूँ, and कोई भी problem हो, please feel free to ask, and I hope आप exam में अच्छा कर सके, best of luck for your exams and